जय श्री राधे। अश्रुपात के दूसरे खंड में आपका हार्दिक अभिनंदन है। इससे पहले भाग में मैंने आपको अश्रुपात की महिमा बताई शास्त्र सम्मत कि कैसे भगवान आंसुओं से रिझ जाते हैं। और क्या आप जानते हैं कि इस ब्रह्मांड का सबसे पहला आदि मंत्र कौन सा है? सबसे प्रथम बीज मंत्र क्या है? जब सृष्टि की उत्पत्ति हुई तो भगवान ने जब ये चौरासी लाख योनियाँ बनाई, उसमें से सर्वश्रेष्ठ योनि है, बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन गावा। तिरासी लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे योनियों से सर्वश्रेष्ठ योनि अगर कोई है तो केवल ये मनुष्य शरीर है। और ये मनुष्य शरीर जब जैसे ही जन्म लेता है, ये नवजात शिशु जैसे ही बाहर आता है माता के कोख से, उसी समय भगवान इसे बीज मंत्र देते हैं। आपको मालूम है उसी दिन कौन सा बीज मंत्र है? सबसे पहले ये जीव बाहर आकर क्या करता है बताइए? पहला काम क्या करता है? सबसे पहला जो कार्य करता है वही उसका बीज मंत्र है। और वो पहला काम करता है अश्रुपात, रोना रोना रोना, क्रंदन करता है। जन्म जन्म अभ्यास निरत चित अधिक अधिक लपटाई। दो काम वो पिछले जन्म जन्म अभ्यास निरत चित। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं एक जन्म नहीं, उसके लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों जन्मों से वो करता आ रहा है। इसलिए वो दो काम पहले करता है, एक रोना और एक मुँह से खाना या पीना। आपने देखा होगा नवजात शिशु पैदा होती मुँह चलाता है, वो माता का स्तन ढूंढता है दूध पीने के लिए, है ना। तो दुग्धपान अभी अभी नया नया अभी तो आया, उसे कौन सिखाता है? सिखाने की आवश्यकता नहीं है। उसे रोने को कौन सिखा रहा है? सिखाने की आवश्यकता नहीं है। वो जन्म जन्मांतर से पूर्व जन्म के पूर्व जन्म का जो किया हुआ कर्म फल है उसके आधार पर वो रो रहा है, वो निरंतर क्रंदन कर रहा है। तो फिर अब भगवान कहते हैं कि किसके लिए रोओगे? अगर विषय के लिए रोओगे तो जैसे मैंने प्रथम पार्ट में एक श्लोक सुनाया था, एकादश स्कंद के चौदहवें अध्याय के सत्ताईसवां श्लोक में फिर दोबारा दोहराता हूं कि विषयान ध्यायतश्चित्तम विषयेषु विसज्जते। अगर विषयों का ध्यान करोगे तो विषयों में डूबोगे। भगवान ये कहना चाह रहे हैं, अगर तू विषयों के लिए रोएगा, अगर तू घर के लिए रोएगा तो घर मिलेगा, धन के लिए रोएगा धन मिलेगा, पत्नी के लिए रोएगा पत्नी मिलेगी, पुत्र के लिए रोएगा तो पुत्र मिलेगा, संसार के लिए रोएगा संसार मिलेगा, जगत के लिए रोएगा जगत मिलेगा, और जगदीश्वर के लिए रोएगा तो जगदीश्वर मिलेगा। आपको पता है एक छोटा सा कीट होता है। भागवत में एकादश स्कंद में चौबीस गुरुओं का एक उपाख्यान है। उसमें कीट का वर्णन किया गया है। उस कीड़े का नाम है भृंगी कीट। क्या नाम है? भृंगी। कहीं कहीं गाँव में उसको बिलनी भी कहते हैं, बिलनी। हाँ अगर गाँव में रहने वाले होंगे आप लोग तो आपने देखा होगा कि कभी कभी दीवारों पे कच्ची मिट्टी का एक सुरंग जैसा बनाता है। उसमें वो एक कीट को पकड़ के, भृंगी कीट, किसी किसी भी कीड़े को, किसी भी मक्खी को, मच्छर को, किसी को भी पकड़ के और उसमें बंद कर देता है और ऊपर से बंद करके तो जिस मुख भी बंद कर देता है और जिस कीड़े को उस मिट्टी के घर में बंद करता है, वो जो बंद कीड़ा है, वो उस कीट का ध्यान करते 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 स्वयं भी भृंगी बन जाता है। इसलिए इस श्लोक में कहा कि विषयान ध्यायतश्चित्तम, कि विषयों का चिंतन करते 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 विषयेषु विसज्जते, उस विषय में डूब जाते हो। और माम अनुस्मरतश्चित्तम, और यदि तू मेरा स्मरण करेगा तो फिर मय्येव प्रविलीयते, मुझमें प्रविष्ट होगा। इसलिए ध्यान रखें, मैं बार बार आपसे कहता हूँ कि नाम उपचार के लिए जो मैं नाम आपको बताता हूँ, चाहे वो डायबिटीज़ के लिए नाम बताता हूँ, प्रत्येक रोग का नाम अलग है। ध्यान दीजिएगा, डायबिटीज़ है तो उसका नाम अलग है, हार्ट अटैक है तो उसका नाम अलग है, किसी प्रकार का गुप्त रोग है तो उसका नाम अलग है, अगर हाथ पैर के जोड़ों के दर्द है तो उसके नाम अलग है, अगर नेत्र रोग है, अगर कोई चर्म रोग है, अगर किसी प्रकार के कोई कमर दर्द है, अथवा कोई भी प्रकार का ब्लड प्रेशर है, हाई प्रेशर है, लो प्रेशर है, चाहे सिर दर्द है, चाहे माइग्रेन है, किसी भी प्रकार का शरीर के एड़ी से लेकर चोटी तक कोई भी रोग हो, कफ, वात और पित्त जनित कोई भी रोग हो, उन सब का नाम अलग अलग है। और शास्त्र कहते हैं कि नाम केवल गुरुमुखी श्रवण करें। इसलिए जिसे भी रोग से पीड़ित हो, जो कोई भी, वो हमारे इस लिंक में नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, आप उसमें संपर्क करें अथवा 540 बार महामंत्र लिखकर हमें व्हाट्सएप पर भेजें। डाक से भेजने की ज़रूरत नहीं है। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे, केवल इतना सावधान रखें। मैं कहता हूँ, जपते समय केवल चार सावधानी है। द्यूतम पानम स्त्री सुना, अर्थात किसी प्रकार न मदिरा पान करें, किसी प्रकार की नशीली वस्तु का सेवन न करें, जुआ न खेलें, व्यभिचार में संलग्न न हो और किसी की निंदा न करें, किसी की चुगली न करें। क्योंकि ऐसा कहते हैं, जो ईर्ष्या करते हैं, चुगली करते हैं, बुराई करते हैं, उसके कष्ट भी आपको भोगने पड़ते हैं। यार अपने ही कष्ट इतने ज़्यादा हैं, मैं दूसरे की चुगली करके, दूसरे से ईर्ष्या करके, दूसरे की निंदा करके मैं उसके कष्ट में क्यों भोगूं?
विचार कीजिएगा, इन चारों नियमों का पालन करके यदि आप उस नाम को 24 घंटे में साढ़े तीन तीन घंटा पैंतीस मिनट यदि जप लेते हैं और कभी कभी अगर ये अनमोल अश्रु बहा दें अकेले में बैठकर, चमत्कार देखिए, करके देखिए। मैं कहता हूं पहले करिए। और इस बात के लिए मैं आपसे कोई फीस नहीं ले रहा हूं कि मुझे कोई लोभ हो, आपसे कोई लालच हो। आपने देखा होगा प्राय लोग वीडियो बनाते हैं आजकल यूट्यूब में, कहते हैं भैया ये वीडियो अधिक से अधिक शेयर करें और इसमें घंटी दबा दें और इसमें ये करें वो करें। मैं ये सब नहीं कहता, आपकी मर्जी हो आप सुनो, आपको अच्छा लगता हो आप अपने जीवन में धारण करो, न लगता हो आगे बढ़ जाओ। मैं नहीं कहता कि इस वीडियो को आप सुनो, इसको सब्सक्राइब करो। अरे भाई, जब आपको लाभ होगा तो आप केवल सब्सक्राइब ही नहीं करोगे, आप भागे भागे हरिद्वार आओगे और मेरे ये श्री चरण, बेटा ये भगवान के बिहारी जी का जो साक्षात ये स्वयंभू चरण है, इसका दर्शन कराओ। आप लोगों को शायद पता नहीं है, ये हमारे निकुंज धाम की खुदाई में आज से पंद्रह वर्ष पूर्व ये 22 फुट नीचे से साक्षात बिहारी जी के ये बायां चरण प्रकट हुए। इनकी कृपा है, इन्हीं की प्रेरणा से ये नाम मंत्र मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं। और इन नामों की प्रतिदिन विगत पंद्रह वर्षों से प्रतिदिन यहाँ आहुति दी जाती है ताकि ये नाम मंत्र सिद्ध हो और आप लोगों पर ये क्रियान्वित हो, ये कार्य करें। इसलिए आप विलंब न करें और अविलंब आप किसी भी रोग से, कितना भी चाहे वो असाध्य रोग क्यों ना हो, आप इलाज करा के अगर थक गए हो तो परेशान तो वैसे ही हो गए आप, रुपया पैसा तो खर्च कर ही चुके हो, तो एक बार बिना खर्च किए हुए एक बार नारायण की शरणागति लेकर भी देख लो। है, जब आपको आनंद आएगा, जब आप स्वस्थ हो जाओगे तो भागे भागे आओगे माथा टेकने, मैं क्यों कहूं, है ना। इसलिए आप लोग प्रेम से इसका पालन करें। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री राधे।